हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक और फैंटेसी प्रीव्यू में। मुकाबला यहाँ पे साउथ अफ्रीका 20 लीग का MICT versus Paarl Royals। अब कुछ इंपॉर्टेंट चीजें before we start with our fantasy preview. पहली चीज, बहुत लोग मुझसे पूछ रहे हैं कि किस टाइप्स की लीग्स हम ज्वाइन करें इन साउथ अफ्रीका 20, क्योंकि यहाँ पे हम देख रहे हैं क्या हो रहा है कि बहुत सारे रन तो बन रहे हैं। पहली चीज पिचेस सिमिलर टाइप की, तो ऑब्वियसली डिफिकल्ट टू प्रिडिक्ट कि कौन कब कितने रन बना जाए। यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो लास्ट गेम था हमें प्रॉफिट हुआ, बट फिर भी इशू क्या हुई वहां पे, वही सेम चीज, इतने सारे ड्रॉप कैचेस, चीजें जब आपकी फेवर में नहीं जाती। यहाँ पे पानिल ने 50 से ज्यादा रन खाए, फिर भी आके आदिल रशीद ने कोटा कंप्लीट नहीं किया। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे आदिल का कोटा यहाँ पे ठीक था, 7.7 का इकोनॉमी रेट, Will Jacks का 6 का इकोनॉमी रेट, फिर भी कोटा दोनों ने कंप्लीट नहीं किया। तो वाइल प्रॉफिट हो रहा है फिर भी ऐसी चीजें जब होती है आप प्रेफर करो कि आप मिनी जीएल्स ही ज्वाइन करिए, ताकि क्या हो जाता है जब आप स्मॉल लीग खेलते हो ऐसी टाइप की लीग्स में क्या हो जाएगा, कोई मेरे जैसे सिमिलर टीम के साथ आ जाएगा, एक आध चेंज कर लिया, मेयर्स को निकाल के कोई और को ले आ गया, पानिल का दिन खराब भी जाए तो भी वो जीत जाएगा। वाइल आपका दिन अच्छा रहा तो आप जीत जाओगे, बट आपको ऐसा चांस नहीं लेना चाहिए। तो आप मिनी जीएल्स के साथ स्टिक करिए, जीतिए तो बड़ा, नहीं तो आप एटलीस्ट अपना रिकवर तो कर सकते हैं। यहाँ जैसे आप देख सकते हो ये केस में हमने थोड़ा बहुत प्रॉफिट निकाल लिया। तो try to stick to mini GLs, मैंने at the start of every video भी मेंशन किया है इसको पहली स्लाइड में। एंड दूसरी चीज, बहुत लोग मुझसे स्केड्यूल मांग रहे हैं कि भाई बीपीएल स्टार्ट हो रहा है, LT20 start हो रहा है। अब आपको जो भी गेम्स पसंद है, जो भी आप गेम्स खेलना चाह रहे हो, उसके पहले आप खाली आके हमारा Telegram channel चेक कर लीजिए क्या मैंने अपडेट पोस्ट किया या नहीं। क्योंकि प्रॉब्लम क्या है, एडवांस स्केड्यूल देना मेरे लिए क्लोज टू नामुमकिन है। एज मैं ऑफिस में हूँ, कभी बॉस ने मीटिंग में बुला लिया, कभी नेटवर्क नहीं हुआ, कभी कोई भी रीजन से मैं, अगर मैं पोस्ट नहीं कर पाया तो आपका ही नुकसान होगा। हेंस मैं नहीं चाहता कि मैं आपको एडवांस में कोई चीज़ कमिट करूं एंड फिर डिलीवर ना कर पाऊँ, इसलिए मैं एडवांस में कोई भी स्केड्यूल नहीं पोस्ट कर रहा हूँ। एंड ये सभी के लिए, एज बहुत लोग वीडियो नहीं भी देखते हैं, बट अब जो देख रहे हैं उनके लिए बात कवर हो चुकी है। जो नहीं देखा, अगर आप Twitter पे देखो कि भाई कोई स्केड्यूल मांग रहा है तो प्लीज़ ये क्लिप वहाँ अटैच कर दीजिए। तो ये हुई स्केड्यूल एंड लीग टाइप्स की बात। अब चलते हैं towards our fantasy preview for this game, MICT versus Paarl Royals. Newlands Cape Town पे होगा ये मुकाबला एंड ऑब्वियसली कंडीशंस जैसी है, MICT favourites to win the game. अब अगर आप सोच रहे हैं कि ये इन्फॉर्मेशन का आप क्या करिएगा, तो Real11 पे जाके अपना विन प्रेडिक्शन आप डाल लो। Real11 का ऐप लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप जीत सकते हो सब रियल कैश।
Join us at the rate fantasycricpro on Twitter and Telegram. कोई भी final teams, updates, pitch photos, कोई भी और अपडेट सब आपको मिल जाएंगी वहीं पे। तो अगर मन है तो ज्वाइन कर लीजिए, बट ज्वाइन करिएगा with the links in the video description, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल्स हैं, हम कोई पेड प्राइम कुछ नहीं चलाते। Remember to like, comment, share and subscribe ताकि ये वीडियो आगे और लोगों तक पहुंच पाए। Weather report is clear and एक पूरा गेम यहाँ पे हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। देख सकते हैं आप वो प्यारे से पहाड़ एंड जैसे मेरे भाई आशीष स्टैट्स गुरुजी कहते हैं खूबसूरत है मैदान, तो बिल्कुल एक प्यारा सा मैदान ये। पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो वैसे हम न्यूलैंड्स में क्या देखते हैं कि स्टार्टिंग में कुछ हेल्प होती है, there is some movement initially for the pacers, but हमने ये साल पहले मैच में क्या देखा, we saw that it was flat from the start, एकदम सपाट पिच थी from the start with lots of runs. तो वापस वही चीज हमें एक्सपेक्ट करके चलनी पड़ेगी अनलेस हमें पिच रिपोर्ट एडवांस में मिल जाए, जो बहुत ही ज्यादा अनलाइकली है। एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवेंस की बात की जाए तो यहाँ पे एक ही चेंज वापस अगर एवन जोन्स आए तो, बट पता नहीं, I don't know उनको खिला क्यों नहीं रहे हैं, क्योंकि फेबियन एलन का कुछ खास रोल अब तक बना नहीं है in this side, and Bjorn Fortuin ऐसे कंडीशंस में मे बी थोड़े से डाइसी हो सकते हैं। MICT की बात की जाए तो सिमिलर 11 यहाँ पे मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, अनलेस एंड अनटिल नुआन तुषारा यहाँ पे लैंड हो गए हैं तो अलग बात है। तो ये हुई एक्सपेक्टेड प्लेइंग 11 की बात। अब चलते हैं MICT की तरफ। रायन रिकल्टन एकदम अमेजिंग फॉर्म में चल रहे हैं, पिच इन्हें सूट करनी चाहिए, तो बहुत सारे रन यहाँ पे आप फिर से एक्सपेक्ट कर सकते हो। And versus Paarl Royals 2 matches 47 run last year, not a great record, but जैसा फॉर्म चल रहा है ऑब्वियसली आप नहीं छोड़ सकते इन्हें। रासी वैंडर डूसन, अब इनके बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग Matchups है, तो उस सेक्शन के लिए बिल्कुल रुकिएगा क्योंकि बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीजें वहां पे डिस्कस करने को। 2 मैचेस 57 रन एंड 127 का strike rate, so not bad numbers. And at Newlands भी अच्छे खासे नंबर्स, फॉर्म भी इनका अच्छा, वाइल मैचअप के थ्रेट्स है, but do those matchup support are support by the pitch, maybe not. तो वो हम डिस्कस करेंगे आगे, अभी के लिए डेफिनेटली बेस टीम पिक ये बनेंगे। डेविल ब्रूइस फॉर्म बिल्कुल नहीं है इनके साथ, बट पिच वापस इन्हें सूट करेगी। अगर आपको बैटिंग लोड करनी है ना, आप सोच रहे हो वो आखिरी बैटर कौन है, तो ये बिल्कुल वो चॉइस बन सकते हैं। Versus Paarl Royals 2 matches 72 runs and 141 की strike rate, so not a bad record, 36 का एवरेज अगर आप कहो, एंड एट न्यूलैंड्स भी रिकॉर्ड उनका average strike rate about similar ही है, तो definitely worth considering, but I think एक 50-50 चॉइस बन जाएंगे क्योंकि इतने सारे ऑप्शंस है इस गेम में। कॉनर एस्टरह्यूजन बहुत इंप्रेसिव लगे हैं जितना भी इन्हें देखा है अब तक, बट प्रॉब्लम क्या है कि इन्हें अभी एज अ फ्लोटर खिलाया जा रहा है। अगर जल्दी विकेट्स ना गिरें तो फिर ये आएंगे 5 डाउन 6 डाउन पूरी बैटिंग के बाद, तो वो हिसाब से अपॉर्चुनिटी इनके लिए एक प्रॉब्लम बन जाती है। हेंस अभी के लिए बेस टीम में मत ट्राई करिए, स्मॉल लीग्स में आप ट्राई कर सकते हो। लियम लिविंगस्टन एट न्यूलैंड्स ठीक ठाक रिकॉर्ड, 6 मैचेस 120 रन, ये पिच इन्हें सूट करनी चाहिए फॉर बैटिंग।
एंड पेस हिटर हैं, तो वो हिसाब से यहाँ पे काम बन सकता है। बट वापस सामने जो प्लेयर्स हैं अगर स्पिन थोड़ी सी भी उन्हें मिल गई तो इन्हें तकलीफें यहाँ बन सकती हैं। सैम करन वापस एक ठीक ठाक प्लेयर हैं। प्रॉब्लम क्या है इनके साथ, सब कुछ थोड़ा न्यूट्रल चल रहा है इनके साथ, चाहे आप Matchups की बात करो, रिकॉर्ड्स की बात करो, पिच की बात करो, तो इसलिए अभी के लिए ये भी एक 50-50 पिक वही हिसाब से बन जाते हैं। Versus Paarl Royals 2 matches 22 run and पहले उनके सामने विकेट भी नहीं लिया इन्होंने। न्यूलैंड्स में भी इनका रिकॉर्ड कुछ खास नहीं। जॉर्ज लिंडा एक काफी अच्छी पिक बन सकते हैं अगर ये सेकंड बॉलिंग करते हैं। Versus Paarl Royals 2 matches 24 run and 4 wickets, but याद रखिए कि ये दो में से एक मैच पाल में भी हुआ था एंड पाल में काफी स्पिन मिलता है, सो इसलिए वो रिकॉर्ड जो है थोड़ा सा डेटा स्क्यूड है। एट न्यूलैंड्स भी ठीक ठाक रिकॉर्ड है, 26 मैचेस 240 रन एंड 25 विकेट्स। मुझे लग रहा है जब ये सेकंड बॉलिंग करेंगे तो अंडर प्रेशर इनका जो इम्पैक्ट है थोड़ा ज्यादा बन सकता है एंड पॉसिबल है कि फर्स्ट बैटिंग में बैट के साथ भी मौका बन जाए। कायरन पोलार्ड एक प्लेजेंट सरप्राइज रहे हैं अब तक इस सीजन में, फॉर्म काफी अच्छा है, ये पिच भी इन्हें सूट करनी चाहिए। न्यूलैंड्स में पास रिकॉर्ड भी इनका अच्छा। वापस से प्रॉब्लम क्या है इनके साथ, बैटिंग लो कर रहे हैं। ऑफकोर्स लास्ट मैच में कुछ विकेट्स भी लिए थे इन्होंने एंड I think ठीक ठाक जीएल पिक है अभी के लिए मैं नहीं कहूंगा इन्हें बेस टीम में ट्राई करने को, एज इनकी बॉलिंग लास्ट टाइम आ गई, बार बार बॉलिंग करेंगे या क्या बार बार उन्हें उतनी बैटिंग मिलेगी, that will be the key question. Remember to sign up on MyMaster11 and Exchange22 कुछ top offers and MyMaster11 पे आप बहुत सारा अपना कमीशन बचा सकते हो on your small leagues. So sign up right away, हमारा Refer Code है FCP एंड लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। ब्यूरन हेंड्रिक्स अगेन एक ठीक ठाक चॉइस है, बट ये पिच इन्हें सूट नहीं करेगी एंड बहुत सारे रन यहाँ पे आ सकते हैं। एट न्यूलैंड्स इनका रिकॉर्ड तो खास अच्छा है, तो एक जीएल पिक बन के आते हैं। Kagiso Rabada right arm all phase bowler, अच्छे खासे फॉर्म में चल रहे हैं। लास्ट गेम में हमने देखा जब सब पिटे थे तब फिर भी उन्होंने अपना आपा पकड़ के रखा एंड वाइल विकेट्स नहीं मिले फिर भी मुझे लग रहा है इनकी बॉलिंग काफी इंप्रेसिव थी, तो एक बहुत ही अच्छी पिक यहाँ पे ये बन सकते हैं versus Paarl Royals as middle order थोड़ा सा ब्रिटल है इनका। नुआन तुषारा खेलते हैं तो ठीक ठाक चॉइस। ओली स्टोन का फॉर्म बहुत ज्यादा खराब अभी के लिए, जैसे मैं कहता हूँ इनके साथ सेकंड इनिंग्स के अंदर प्रेशर में विकेट्स ले लिए तो ले लिए, एल्स इनका फॉर्म एक बहुत बड़ा concern. Duan Jansen unlikely to play, Roelofsen unlikely to play. चलते हैं पार्ल रॉयल्स की तरफ। यहाँ पे जॉस बटलर बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, आए थे इस टूर्नामेंट में खराब फॉर्म से जूझते हुए, बट यहाँ पे बहुत अच्छा इम्पैक्ट बना है अब तक एंड डेफिनेटली आप इन्हें अपने बेस टीम में छोड़ने का रिस्क नहीं लोगे। जेसन रॉय अब यहाँ पे पिच के पास में क्रॉस नहीं होना चाहिए, ये एक एरर है, पिच के सामने एक टिक होना चाहिए एज ये पिच इन्हें सूट करनी चाहिए।
But at versus MICT दो मैच में से सत्रह run and eight Newlands भी रिकॉर्ड रिकॉर्ड कुछ खास नहीं, तो I think एक ठीक ठाक पिक फिर भी बन सकते हैं। हमने जैसे देखा Chad Bowes yesterday in the super smash आके जल्दी से रन कर गए, वो हिसाब से ये काम आ सकते हैं, बट सामने वापस कोई भी वीक बॉलर नहीं ऐसा मैं कह सकता हूँ, तो अनलेस इनका दिन रहा तो अलग बात है, बट बेस टीम में ट्राई करना फिर भी रिस्की बन सकता है। Wiaan Lubber three matches 58 run at Newlands and versus MICT two matches 17 run, एक ठीक ठाक रिकॉर्ड, फॉर्म भी इनके साथ रहा है, पिच बैटिंग के हिसाब से इनके लिए अच्छी होगी, बॉलिंग में भी इनकी ज्यादा काम ना आए यहाँ पे। मिच वैन ब्यूरिन अच्छे लगे अब तक जितनी भी बैटिंग मिली है इन्हें, एंड फर्स्ट बैटिंग करते हैं तो डेफिनेटली आप कंसिडर कर सकते हो in some of your grand league teams. Base team में फिर भी ट्राई करना रिस्की है, सामने quality bowling attack. David Miller form इनके साथ, पिच एंड Matchups भी इनके साथ, तो डेफिनेटली एक straight forward picks versus MICT two matches 68 runs and at Newlands 18 matches 389 runs, तो एक अच्छा खासा रिकॉर्ड इनका भी। फेबियन एलन की बात की जाए तो खास कुछ मौका मिल नहीं रहा है इन्हें, no with the bat no with the ball, and यहाँ पे विद the ball तो वापस इनका मौका अनलाइकली लग रहा है, may be with the bat आपको फिनिशिंग ऑर्डर में एक रोल निभा के दें तो फिर से बन जाएंगे सिर्फ ये एक ग्रैंड लीग पिक। एंडेल पेपलुकवायो अच्छे लगे अब तक, बट प्रॉब्लम क्या है, ये पिच पे इनके कटर्स ज्यादा ग्रिप नहीं करेंगे। एट न्यूलैंड्स आप देख रहे हो दस मैच में सिर्फ छह विकेट्स है भाई साहब के एंड 77 रन, तो मेरे लिए एक कंसर्न पिक में भी है अभी के लिए, क्योंकि पिच एक प्रॉब्लम है, बट एक और प्रॉब्लम क्या होगी इनके साथ ड्रॉप करने के हिसाब से कि सामने जो स्पिनर्स हैं those middle overs, कोई भी ऐसा नहीं है जो बड़ा टर्नर है। जॉर्ज लिंडा बॉल इनको इनके अंदर टर्न करते हैं, जो ये सीधा मारने की कोशिश करेंगे over mid wicket. Liam Livingstone ball ज्यादा टर्न करते नहीं। सैम करन का डेथ बॉलिंग एक कंसर्न, तो विद the ball से ज्यादा विद the bat में इन्हें एक थ्रेट देख रहा हूँ, specially while batting first. Bjorn Fortuin ये ट्रैक इन्हें बिल्कुल सूट नहीं करेगा। I hope कि इस गेम में एवन जोन्स को एक मौका मिल जाए। Two matches two wickets and at Newlands four matches three wickets, so nothing to talk home about. Second innings में बॉलिंग करते हैं तो ग्रैंड लीग ऑप्शन ट्राई कर सकते हो। लुंगी एनगिडी हर पिच पे अच्छा किया भाई साहब ने। एट सेंचुरियन जहां पे मुझे लगा ये थोड़ा सस्पेक्ट रहेंगे, वहां पे भी आके बहुत अच्छा काम किया, तो definitely based on form I don't think आप इन्हें छोड़ना चाहोगे, स्पेशली जब पहले बॉलिंग करें। ओबेड मैकॉय I think अभी के लिए इन पे आप चांस ले सकते हो, यहाँ पे डेथ बॉलर्स को विद कटर्स ज्यादा हेल्प नहीं मिलेगी, सो I think एक चांस ले सकते हो, स्पेशली सेकंड बॉलिंग में। फर्स्ट बॉलिंग में भी you can try dropping him, and grand leagues में when he is bowling first आप तभी ट्राई कर लेना। Tabraiz Shamsi when bowling second एक ठीक ठाक चॉइस बन सकते हैं, अंडर प्रेशर इन्हें विकेट्स मिल सकते हैं। याद रखिए यहाँ पे जो फर्स्ट एंड सेकंड इनिंग्स का रिकॉर्ड है that is based on the players average career record, not based on my opinion, क्योंकि बहुत लोग को लगता है कि ये मैं अपने ओपिनियन के हिसाब से मार्क कर रहा हूँ, that is not the case. Versus MICT two matches two wickets and at Newlands ten matches ten wickets, तो एक ठीक ठाक रिकॉर्ड है। एवन जोन्स खेलते हैं तो बिल्कुल कंसिडर करिएगा। Dane Vilas unlikely to play, Matchups की बात की जाए, रिकल्टन वर्सेस फोर्टेन, 38 और 37 एंड 1 विकेट, 103 का स्ट्राइक रेट, तो definitely a matchup that they will try to exploit. Rassie भी फोर्टेन के सामने कुछ खास नहीं in terms of strike rate, तो don't be surprised if Fortuin comes and opens the bowling attack. Grand league में अगर आपको MICT के दोनों ओपनर्स को ड्रॉप करना है सिर्फ ग्रैंड लीग में, तो आप फोर्टेन को कुछ वेटेज वहां दे सकते हैं। Rassie versus Shamsi 31 of 33, 1 wicket and strike rate of 94, but Shamsi थोड़ा लेट आते हैं, तब तक अगर रासी टिक जाए तो काम आपका ऑलरेडी हो जाएगा बेस टीम का। And Roy versus Linda 3 of 10 and 1 wicket, तो वापस रॉय एंड बटलर के सामने लिंडा आ सकते हैं। तो लिंडा एंड फोर्टेन ये दोनों बॉलर्स वाइल पिच इन्हें नहीं सूट करेगी, Matchups इनके फेवर में चल रहे हैं, तो डेफिनेटली ग्रैंड लीग्स में ये Matchups का आप ध्यान रखिएगा। एंड अब चलते हैं हमारी आज के बेस बेस टीम की बात की जाए, so we'll keep it sweet and short. In the bat, in the all round, in the keeper section Jos Buttler and Ryan Rickelton दोनों अच्छी choices. In the batter section Rassie van der Dussen and Miller दोनों अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, तो आप दोनों को नहीं छोड़ना चाहोगे। In the allrounder section Andile Phehlukwayo, Sam Curran and Liam Livingstone based on form and based on opportunity in the game. While bowling section की बात की जाए तो लुंगी एनगिडी एंड कगीसो रबाडा, इन दोनों को आप नहीं छोड़ोगे। तो ये जो आपके 9 प्लेयर्स है प्रीटी मच लॉक हो जाते हैं। अब यहाँ पे आप क्या चांसेस ले सकते हो रिस्क के हिसाब से, एंडेल पेपलुकवायो आपको मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ क्यों। एक जो गट फील मुझे आ रही है वो ऐसा लग रहा है मुझे कि मे बी इस गेम में रायन रिकल्टन जल्दी आउट हो जाए। जस्ट एक गट फील है, not based on any numbers, not based on the pitch, but just मुझे लग रहा है कि यहाँ पे एनगीडी या फोर्टेन में भी एक अच्छी बॉल डाल के उन्हें आउट कर जाए। तो that is that. अब जो आपके आखिरी दो प्लेयर्स हैं वो आप कैसे लोगे, लेट्स टॉक. अब यहाँ पे अगर बहुत फ्लैट कंडीशंस है तो आप Jason Roy and Dewald Brevis के साथ जा सकते हो। दोनों का फॉर्म बहुत ही खराब, बट क्योंकि दोनों टॉप 3 में बैटिंग कर रहे हैं, अगर एक का भी फॉर्म आ जाए, एक बड़ी पारी खेल रहा है, तो आपका काम वहां पे बिल्कुल बन सकता है। तो अगर आपको थोड़ा सा रिस्की जाना है, ये दो प्लेयर्स अच्छी चॉइसेस बन सकते हैं। अगर थोड़ा सा आपको सेफर जाना है तो शैमजी, अगर पहले अगर ये सेकंड बॉलिंग करते हैं पार्ल रॉयल्स, वाइल अगर पार्ल रॉयल्स फर्स्ट बॉलिंग करते हैं तो आप जा सकते हो विद ओबेड मैकॉय। वाइल आपकी जो लास्ट चॉइस हो सकती है वो हो सकती है यहाँ पे George Linde, specially Obed McCoy and team bowling first. तो अभी के लिए इन दोनों स्लॉट्स में जा रहा हूँ with Jason Roy and Dewald Brevis based on the conditions. Final decision हम ले सकते हैं on Telegram post the toss. Captain vice captain की बात की जाए तो यहाँ पे कुछ ठीक ठाक चॉइसेस लग रहे हैं। सैम करन एक ठीक ठाक चॉइस है, रासी एंड मिलर भी ठीक ठाक चॉइसेस लग रहे हैं। बटलर का फॉर्म तो ऑफ कोर्स अच्छा ही है, बट मुझे लगता है कि ये कॉल हम छोड़ेंगे फॉर टेलीग्राम। तो ज्वाइन कर लीजिएगा हमें on Telegram at the rate fantasy cric pro. जो भी फाइनल हमारे कैप्टन वाइस कैप्टन है वो हम वहीं पे डिस्कस करेंगे। एज अभी के लिए I feel की पिच रिपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट होगी। अब चलते हैं हमारे ग्रैंड लीग ऑप्शंस की तरफ।
Low select dark horse pick Shamsi and Linde bowling second. Value based, value based का क्या मतलब है कि मुझे लग रहा है कि सेकंड वैल्यू बढ़ जाएगी, एज इन अपॉर्चुनिटीज मिल जाएंगी to take wickets under pressure and spin under pressure हमेशा विकेट्स वहां पे ले सकता है। Jason Roy pitch based and Liam Dawson नहीं, यहाँ पे ये होंगे Dewald Brevis also pitch based. वहां पे आ, हमारे जो एडिटर साहब है, जो मैं ही हूँ, वो निकालना हम मैं भूल चुका हूँ। And I select dropless bomb Andile Phehlukwayo of course pitch based, क्योंकि उनके कटर्स में भी यहाँ पे ज्यादा काम ना आए। Batting first bowling second Liam Livingstone, batting second bowling first Lungi Ngidi, and in both scenarios Buttler, Rabada and Sam Curran होंगी हमारी अच्छी captaincy vice captaincy choices for this game. जल्द ही मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Join us at the rate fantasy cric pro on Twitter and Telegram, and just for fun predict in the comments आपको क्या लगता है कितने रन बनाएंगे रायन रिकल्टन आज के गेम में। जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for all your support. Thank you, आप सब लाइक कमेंट करते हैं, शेयर करते हैं वीडियो को, बहुत सारा प्रोत्साहन मिलता है। See you all very very soon.